शिव महा पुरान यहां तक विश्नु पुरान करती है, इसकंद पुरान वर्णन करती है, कार्ति खंड वर्णन करता है, कि तुलसी का क्यारा गोल है, चोकोर है, शडाकार का है, उसका भी प्रमान हमारे सास्त्रों में लिखा हुआ है, कि अगर तुलसी का कुंड गोल है, तो वो एश्वरे प्राप्त करता है तुल्सी का कुंड चोकोर है तो वो वन्ष की भरद्धी करता है तुल्सी का कुंड अगर शड़ा करती का है छे फलक बाला है तो वो घर में संपदा की भरद्धी करता है तुल्सी के कुंड का भी प्रमान अमरियां सास्त्रों में लिखा हुआ है कि कुंडा कैसा होना चाहिए तुलसी के कुंड की आकरती कैसी होना चाहिए तुलसी का कुंड होना कैसा चाहिए उसका भी प्रमान अमरियां इसकंद पुराण में लिखा हुआ है विश्नु पुराण में लिखा हुआ है कि आपको किस रूप में चाहें पर जगत है ना दुनिया के आगे हाथ पे लाओ जाकर निवेदन करो यहां वाले बाबा के पास होया वहां वाले बाबा के पास होया उसके पास होया उसके पास होया जगत के पास जाओगे दुख पाओगे रुपिया खाएंगे चूना लगा पर निवेदन है इन से बच कर शिवकिष्रन में जाकर भगवान सास्त्र में जो लिखा है उसके अनुसार हम क्यों ना कर्म करें जिसका फल हम पा जाएं हम क्यों ना एसा कर्म करें जिसके फल को हम पा सकें हम क्यों ब्रहमीत हो हैं हमारे यहां तुलसी के कुंड का भी निवान विधान है गोल कुंडा है अिष्वर देका चोकोर कुंडा है आप लोग कई वार देखें हूंगे कसी किया चोकोर तुलसी का क्या argument होता है कुंडा होता है वह वंश बड़ाता है पड़ाक्रती का है, वो धन देता है, संपधा देता है. दोश हमारा है, हम तुल्सी के कुंडे के नीचे संकर जी को रख देते हैं, क्यों? कि यहीं तुल्सी जी को पानी चड़ाएंगे, यहीं संकर जी को चड़ाएंगे, दोश है। तुलसी के कुंड के नीचे हम सर्पदेव को रख देते हैं, नाग देवता रख देते हैं, पानी चड़ाएंगे पातरी रख देते हैं, नहीं, दोश, इसका दोश, हम सब को स्वयम अगर गलती करते हैं तो स्वयम को बो, कैसा कुंड हो, साथ तरह के कुंडो का व्याख्यान तुलसी के रूप में कहा गया है माराज, पहला गोल, दूसरा चोकोर, तीसरा शडाकरती, तीस, चोथा तरवेणी, तीन कोने वाला कुंडा, सास्तर कहता है, जिसके मार्ग घर में तुकडे हो रहे हो, घर विवाजन की ओर हो रहा हो, तो तीन कोन का कुंडा, घर में रत्तर पूजा करने पर परिवार एक हो जाता है, पाच्वा, गाडन में बिना कुंडे का, बिना कुंड का, जो तुलसी का पोधा रोपित होता है, बिना कुंड के एक बगीचा जैसा बो दिया जाता है, तुलसी तुलसी पन्न हो जाती है, महराज, वहाँ पर संपदा तो रहती है, पर चिंता बहुत रहती है, टेंशन बहुत रहती है, क्यों, घर के दरवाजे के बाहर इतनी सारी वगीचे में तुलसा कर दी, कोई निकल कर जा रहा था, उसने थुग दिया, कोई निकल कर जा रहा था, उसने पानी डल दिया, कोई स्वान ने, कुटे ने, किसी ने, बिल्ली ने, गंदगी कर दी, उसका दोश आपको लगेगा, इसलिए कुंड के अंदर तुलसा का, तो वो धन्तो देगा, जो तुमन महाराज छटा तुलसी के कुंड को तीन धार पर लटका कर रखना कई जगा पर आपने देखा होगा तुलसी का जो कुंडा होता है उसको तीन जो तार होते हैं तीन जो चेन होती है उस पर लटकाया जाता है महाराज विश्नु पुरान उसका भी व्याख्यान करती है माराज वहाँ व्यक्ति के कारे उन्नती की सिड़ी की और बढ़ जाते हैं जैसे भोजन की थाली लग गई भोजन तयार हो गया बस खाने बेटे हो और थाली खसक गई समझ लेना कि तुलसी को अधर पर लटका कर रखा है लग रहा है कि इसमें इतना फल मिलेगा लग रहा है इस वेपार को करेंगे इतना फायदा हो जाएगा सब कुछ करा लाखो रुपे लगा भी दिये धाली मालूम पड़े खसक गई अधर लटका है तुलसी साथ क्रम है तुलसी के ये छटा क्रम बताया तुलसी का साथ वक्रम है महराज तुलसी का कुंडा जैसा घर के आंगन में है तुलसी का कुंड जैसे घर के आंगन में विराज रहा है एसा ही छोटा सा कुंड भगवान के लिए रोपित करें प्रती दिन भगवान की सेवा करते समय तुलसी का कुंड सम्मुक रखकर उसकी अराधना करना फिर उस कुंड को वापिस बाहर ले जाकर रखना फिर दूसरे दिन पूजन के समय पर कुंड को लाकर रखना हम तो यहां तक करते हैं विश्नु पुराण गर्ग सहीता कल्यान का तुलसी यंग यहां तक वड़न करता है कि आप पूरे साल यह नहीं कर सकते तो कम से कार्तिक के महिने में भगवान के सामने तुलसी का छोटा कुंड चोकोर वाला बोल नहीं चोकोर कुंड लाकर भगवान के सामने रखकर छोटा सा कुंड का पूजन करकर भगवान के साथ उस कुंड को वापिस बाहर विराजमान करें फिर कल लेकर आए फिर विराजमान आप पूरे साल नहीं कर सकते तो एक महिना उसका फल हजार गुना प्राप्त होता है तो किस चीज के लिए कहा गया कि तुलसी का कुंडा एक बहार हो एक घर के अंदर मंदिर के सामने पूजन के लिए रखा जाए तो कहते हैं उस घर में वेभव, सत्ता, संपदा, लच्मी, समरद्धी, शान्ती की कभी कमी नहीं, कभी कम प्राप्ति सुक की, आनन्द की साथ तरह के कुंड, साथ तरह के तुलसी के रोप का वर्णा नहीं हमारे यहां विश्णु पुराण में किया गया साथ आप किस भाव से कर रहे हैं, यह आप क्यों महाराजा इस्तनियों के, नारियों के, जितने भी रोग होते हैं, बिमारियां होती हैं, रजो धर्म से जुड़ी हुई, जो भी तकलीफे होती हैं, उसका भी व्याक्यान देवी भागवत में इस पश्ट कहा गया, गूलर का फूल, अर्थाथ जो देवी जी को माता जी को जो घंटी वाला फूल चड़ता है, लाल कलर का, गूलर का फूल, माता की चरणों को छुआ कर, तुलसी के पोधे का इसपर्ष करा कर, जो नारी को रजो धर्म से जुड़ी हुई, परिशानिया होती हैं, उसके अंतरगत वो फूल, तुलसी का पोधा दिखाते हुए, खिला दिया जा दो या तीन देन मारा, तो शास्त्र कह रहा है, अराधना में आप हाथ की माला, कर की माला ना भी रखें, तो घट की माला, तुलसी की माला, रुद्राच्छ की माला आपके कंठ में होगी, तो 21,600 स्वास, जो मनुश्य के शरीर से प्रती दिन निकल रही है, 21,600 स्वास, जो मनुश्य के शरीर से प्रती दिन निकल रही है, उस स्वास के बल पर, आपकी घट की जिव्या से, वो मन पर जाप हो जाएगा, उसका पुन्द आपके खाते में, तुमारे गले में जो तुलसी की माला हो, तुमारे गले में जो रुद्राच्छ की माला हो, मनके की माला मत पहना गले में, बारिक बारिक मनके की कर लो, छोटे से छोटे मनके की कर लो, सो से भी जादा हो, एक सुआट से भी जादा हो, क्यों? क्योंकि गले में अगर तुलसी की माला होगी, गले में रुद्राच्छ की माला होगी, भले तुमारे गले में जो तुमार